ओम श्री साईनाथाय नमः। बाबा के भक्तों का दिल बहुत ही कोमल होता है। बाबा अपने भक्तों पर हमेशा प्यार लुटाते रहते हैं। तो आइए ऐसे ही बाबा की कुछ बातें जो बाबा की पूजा में हमें ज़रूर उन नियमों का पालन करना चाहिए, चाहे वो नियम छोटे हैं या बड़े, लेकिन पालन करना हमारी ज़िम्मेदारी है। तो आइए जानते हैं कि साईनाथ की जो पूजा है उसे और आसान बनाने के तरीके, बाबा का प्यार और अच्छे ढंग से पाने का क्या तरीका है, आज इस वीडियो में जानते हैं, ताकि बाबा की कृपा हम पर बरसती रहे और हम बाबा के और नज़दीक हो जाएँ। क्योंकि बाबा की पूजा तो बहुत सरल है, लेकिन उन तक पहुंचना बहुत मुश्किल है। सब नहीं पहुंच पाते, वही भक्त पहुंच पाते हैं जिनका दिल बिल्कुल कोमल होता है। और बाबा की रास्तों पर ढल जाना इतना आसान नहीं है। भले रास्ते आसान हैं, लेकिन उन पर चलना बहुत मुश्किल है। तो आइए हम कोशिश करते हैं आपको समझाने की, ताकि हम भी समझ पाएँ और आपको भी समझा पाएँ। एक दिन में नहीं होगा, लेकिन अगर हम प्रैक्टिस करेंगे, अगर हम कोशिश करेंगे तो ज़रूर बाबा के दिल तक पहुंच जाएंगे। बाबा हमें अपनाएंगे और बाबा भी खुश होंगे कि उन्हें भी ऐसे भक्त मिले जिसकी बाबा को भी चाह रही होगी। तो आइए बात करते हैं बाबा की पूजा की। तो साईं की पूजा में तन तो साफ होना ही चाहिए, सबसे ज़रूरी है आपका मन, जो कि पवित्र होना चाहिए, साफ होना चाहिए। बाबा के व्रत में जो लोग बाबा का व्रत करते हैं उसमें भी आपको ये जानने की बहुत ज़रूरत है कि भूखे तो बिल्कुल भी नहीं रहना। कई लोगों ने बोला है कि भाई हम तो कुछ खाते ही नहीं, हम तो भूखे रहते हैं क्योंकि हमें वो चीज़ जल्दी चाहिए। तो चाहे आप भूखे रहो, चाहे आप बिना पानी के रहो, लेकिन आपको चीज़ तभी मिलेगी जब बाबा की आप पर कृपा होगी। और बाबा की कृपा कब होगी? जब आप बाबा की बात को मानोगे। तो बाबा की मानोगे तो बाबा ने अपने भक्तों को भूखा रहना नहीं सिखाया। साईं को बिल्कुल पसंद नहीं है कि आप भूखे रहकर व्रत करो। वैसे तो बाबा ने व्रत करने को कहा ही नहीं है, लेकिन आप करते हो, अगर नौ गुरुवार करते हो, ग्यारह गुरुवार करते हो, तो उसमें एक चीज़ ज़रूर फॉलो करना कि भूखे मत रहना। अगर आपको बाबा की कृपा पानी है तो प्लीज़ भूखे मत रहना। जैसा कि जो नियमों नियम है व्रत के वो ज़रूर फॉलो करना। इस पे भी मैंने वीडियो डाली हुई है, अगर आपको मिल जाए तो ज़रूर देखना, नहीं मिले तो मैं आगे ज़रूर इस इस पे एक क्लियरली बिल्कुल अच्छे से वीडियो बनाऊंगी ताकि आपको बहुत अच्छे से हर एक चीज़ समझ में आ जाए। तो ये थी व्रत की बात कि व्रत में आपको फलाहार ज़रूर करना है, भूखे प्लीज़ मत रहना, ओके। और दूसरी चीज़ व्रत के बारे में आपको बता दूं कि अगर आपका व्रत कई बार क्या होता है छूट जाता है, जैसे कि कभी-कभी बहुत सारे भक्तों ने बताया कि उन्होंने भूल से कुछ खा लिया, नहीं था पता तो उन्होंने भूल से कुछ खा लिया, फिर वो उस, उस दिन का क्या करें। तो जैसे कि आपने मान लो आज आपका गुरुवार का व्रत है और आज आपने भूल चूक से कुछ खा लिया, या फिर आप बीमार पड़ गए हो, दवाई खा लिया आपने, या फिर लेडीज़ प्रॉब्लम की वजह से आप नहीं व्रत कर पा रहे हो, तो आप उस व्रत को छोड़कर अगले गुरुवार को फिर से उसको गिनती में ले सकते हैं।
लेकिन जो आज का गुरुवार है, उसे आप गिनती में ना लें, ठीक है? आज का गुरुवार छोड़कर अगले गुरुवार से उसको गिनती में ले लें, ठीक है? इतना सोचने की कोई ज़रूरत नहीं है, ये सब नियम बाबा की जो व्रत वाली बुक है उसमें बताए गए हैं, ठीक है? अब आप बात करते हैं कि बाबा की जो पूजा है वो बहुत ही सरल है, सादगी और पवित्रता के साथ की जाती है। बाबा की पूजा में केवल पूजन सामग्री है का ही पवित्र होना ज़रूरी नहीं है, आपका मन, आपका तन भी शुद्ध होना चाहिए। शुद्ध से कहने का मतलब है कि साफ होना चाहिए, किसी के लिए मन में ईर्ष्या, द्वेष, ये सब चीज़ें नहीं होनी चाहिए, है ना? किसी पे गुस्सा नहीं होना चाहिए, क्योंकि बहुत सारे लोग हमें बेवजह ही गुस्सा दिलाते हैं, बहुत सारे लोग हमें बेवजह ही तंग करते रहते हैं, हमारी कोई दिक्कत नहीं होती उनसे, कोई बातचीत नहीं होती और उनको फालतू में हमसे बहस करनी होती है। तो इसमें उनका कुछ नहीं जाता, हमारा बहुत कुछ चला जाता है, हमारा वक्त जाता है, हमारी एक बातचीत करने का ढंग बदल जाता है उस वक्त, हमारा जो माइंड है ना वो अच्छा खासा होता है और वो लोग ख़राब कर देते हैं। इसलिए लोगों का तो कुछ नहीं जाता, हमें खुद को सुधारना है, है ना, हमें अच्छा बनना है, इसलिए हम उनसे दूर रहें ताकि हमारा भविष्य अच्छा हो। क्योंकि अगर हम लड़ने पर बैठ गए तो हमारे आने वाले समय में भी बहुत सारे हम चिड़चिड़े हो जाएंगे और चिड़चिड़ा इंसान जल्दी ठीक नहीं हो पाता। इसलिए हमें क्या करना है, पहले ही ब्रेक लगा देनी है ताकि हमें ऐसे लोगों से ना बातचीत करनी है और ना ऐसे लोगों से बहस करनी है, ठीक है? क्योंकि हमें अपने बाबा को पाना है तो बिल्कुल सरलता से पाना है, तभी हमें बाबा का प्यार मिलेगा, है ना? क्योंकि बाबा की पूजा में मन और मस्तिष्क दोनों को पवित्र होना ज़रूरी है, निर्मल होना ज़रूरी है, तभी बाबा हमें बहुत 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 प्यार करेंगे और साईं की कृपा भी बरसेगी, ठीक है? ये सब एक दिन में देखो नहीं होगा, आप कोशिश करोगे तो ज़रूर होगा, ठीक है? वीडियो को सुनने का मतलब नहीं है, वीडियो को सुनकर उसको फॉलो करने से मतलब है, फिर जाके हमारी लाइफ थोड़ी सी ईजी हो जाएगी, ठीक है? क्योंकि ये सारी बातें सुनना कठिन नहीं है, इन्हें फॉलो करना बहुत कठिन है, इन्हें अपनी लाइफ में उतारना बहुत मुश्किल है। ये है तो चीज़ें बिल्कुल सिंपल, लेकिन जितनी सिंपल दिख रही हैं उतनी सिंपल नहीं है। तो अब मैं जो आपको बात बताने जा रही हूँ वो इससे भी ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। वो बात ये है कि बाबा की पूजा और या व्रत मान लो, चाहे पूजा मान लो या व्रत, सच्चे दिल से तो आप करो ही करोगे। उससे ऊपर भी है कि अगर आपके मन में कोई शंका हो, कोई भ्रम हो, या फिर किसी के कहने पर कर रहे हो ना, तो मत करना। जब तक आपका दिल ना कहे, जब तक आपके दिल में श्रद्धा जागृत ना हो, तब तक कुछ मत करना साईं के लिए। जब आपका दिल कहे कि नहीं मुझे करना है, तब करना। अब मान लो किसी ने कह दिया कि तुम ये करके देखो अच्छा होगा, नहीं, जब आपके दिल में श्रद्धा जागृत हो, आपके दिल में प्यार आए बाबा के लिए, फिर वो काम करके देखना, आपको उससे डबल फ़ायदा होगा, आपको उससे डबल प्यार आएगा बाबा पर और डबल आप पर कृपा भी होगी बाबा की।
क्योंकि बाबा की पूजा ज़बरदस्ती मत करना। कभी कभार होता है ना कि जैसे आपका मन नहीं होता, आपका मन सैड होता है, आपको कुछ करने का मन नहीं होता, आप ज़बरदस्ती पूजा कर रहे हो तो ये मत करना। अगर आपका मन शांत नहीं है तो रुक जाओ, कल कर लेना, थोड़ी देर बाद कर लेना, लेकिन ज़बरदस्ती नहीं करना, ठीक है? अब एक और क्वेश्चन है कि कई बार बहुत से भक्त पूछते हैं कि गुरुवार को मंदिर जाना ज़रूरी है, बाबा का व्रत किया है। तो देखिए, मंदिर जाना अच्छी बात है। अगर तो मंदिर आपके घर के पास में है तो आप ज़रूर जाइए, अगर बहुत दूर है, आप नहीं जा पा रहे हैं तो इतना चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। घर पर बाबा विराजमान है, चाहे घर पर बाबा की फ़ोटो ही क्यों नहीं है, वो भी बाबा ही हैं, उनको भी ध्यान में रखकर आप व्रत रख सकते हैं, आपकी हर मनोकामना पूरी होगी, ठीक है। व्रत किसी भी गुरुवार को कर सकते हो, बाबा की प्रतिमा है, बाबा का चित्र है, आपके पास जो भी है आप उनसे बाबा की पूजा कर सकते हो, धूप अगरबत्ती दिखाकर पूजा की शुरुआत कर सकते हैं आप, ठीक है। चाहे पूजा है चाहे व्रत है, दोनों के बारे में बता रही हूँ मैं। और हाँ, व्रत जब आप करते हो तो बाबा से अपनी जो विश होती है ना उसको बाबा से बताओ, दुनिया से नहीं बताना, बाबा को बताना। जब तक पूरी नहीं हो जाती बाबा के अलावा किसी को मत बताना। जब पूरी हो जाए तो साईं के चमत्कार, साईं की लीलाएं सबको सुनाओ, क्योंकि सुनाने से चमत्कार और बढ़ते हैं, ठीक है। जो लोग कई बार सोचते हैं ना कि सुनाने से ये हो जाता है, कुछ नहीं होता। जब आप बाबा की लीला का बखान करते हो तो वो चीज़ें और बढ़ती हैं, ठीक है। और एक बहुत ज़रूरी टॉपिक, बहुत ज़रूरी बात जो मुझसे एक डेवोटी ने पूछी थी, भक्त ने पूछी थी बाबा के, कि बाबा का व्रत हम किस किस विश से कर सकते हैं। तो देखिए, वो बाबा है, हमारे माता पिता हैं, हमारा भाई बंधु है, हमारा सब कुछ बाबा है। तो आपकी जो भी विश हो, ठीक है, चाहे आपकी अपने काम के लिए हो, आपकी शादी के लिए हो, आपका खोया धन, एक बार किसी ने रखा था व्रत कि उनका धन खो गया था, तो उन्होंने बाबा का व्रत किया तो उनका खोया हुआ धन मिल गया। उन्होंने मुझसे ये एक्सपीरियंस शेयर किया था, बट यूट्यूब पे शेयर करने को नहीं बोला था, इसलिए मैंने वो शेयर नहीं किया। बट उन्होंने खोए धन के लिए व्रत रखा था तो उनका खोया हुआ धन मिल गया था बाबा के व्रत से। तो इसके लिए भी आप रख सकते हैं, अपनी प्रॉपर्टी के लिए रख सकते हैं, बाबा के दर्शन के लिए रख सकते हैं, शांति के लिए रख सकते हैं, घर की सुख समृद्धि के लिए रख सकते हैं, बच्चों के परीक्षा में सफलता के लिए रख सकते हैं, ठीक है, अपनी बीमारी के लिए रख सकते हैं। जो भी व्रत, आपकी जो भी मनोकामना हो, उसके लिए आप बाबा का व्रत कर सकते हैं, ठीक है। बाबा आपकी हर मनोकामना पूरी करें। मेरी बाबा से यही प्रार्थना है कि आपकी जो भी प्रॉब्लम है, जो भी परेशानी है, जो भी आपके घर में नहीं है, बाबा उसको भरपूर करें, आपके भंडार भरें, साईं आपके घर में विराजमान हो। इसी प्रार्थना के साथ मैं इस वीडियो को संपूर्ण करती हूँ। तो उम्मीद करती हूँ आपको वीडियो अच्छा लगा होगा, मैं आपको समझा पाई होंगी। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो आप ज़रूर मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा, मैं वेट करूँगी कमेंट बॉक्स में आपके comments पढ़ने का, खुद पढ़ूँगी आपके comments, ठीक है। तो फिर मिलेंगे। अगर भी कोई डाउट है आपके मन में तो मुझे कमेंट बॉक्स में आप पूछ सकते हो, ठीक है? अगर आपने इन नियमों से व्रत किया, बहुत सिंपल नियम है, कुछ ज़्यादा नहीं है, लेकिन अगर ऐसा आपने कर लिया ना तो आज नहीं तो कल बाबा आपको संकेतों के ज़रिए अपनी कृपा ज़रूर देंगे, ठीक है? संकेत समझना आपके ऊपर है, बाबा का इशारा समझना आपके ऊपर है कि आप कैसे समझते हैं, ठीक है? फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए खुश रहिए, लोगों के बारे में मत सोचो। ये वही लोग हैं जो आज आपको गलत बोलते हैं तो जब आप सक्सेस हो जाते हो फिर आपको अच्छा बोलने लग जाते हैं। जब ये आप इनकी अच्छी बातें ये नहीं कह सकते आपको, तो इनकी बुरी बातों पे क्यों ध्यान देते हो? छोड़ो, जाने दो, लोगों का काम है बोलना। आप अपनी मेहनत पर ध्यान दो। अगर आपको लगता है कि आप सही रास्ते पर चल रहे हो, इसका आपको मंजिल अच्छी मिलने वाली है तो चलो। और बाबा का रास्ता है फिर तो सोचने की कोई बात ही नहीं है, फिर तो आपको एक दिन मंजिल भी मिलेगी और यही लोग आपके पीछे पीछे आएंगे, ठीक है? सोचो नहीं, कर डालो। साईं है ना, संभाल लेंगे। जय साईं राम।